तो आज मैं आप लोगों को अफगानिस्तान तालिबान से इंपॉर्टन कुछ चीके बताऊंगी जो अफगानिस्तान पे तालिबान ने हमला कर दिया है और उस पे मतलब कबजा कर लिया है और अभी भी लड़ाई चल रही है तो इसके जो इंपॉर्टन कोशन है वो मैं होते हैं तो यहां पर फर्ष्ट कोशन है तालिबान ने किस देश पर कबजा कर लिया है तो तालिबान किस देश पर कबजा कर लिया है अफगानिस्तान यहां पर अफगानिस्तान का नया नाम क्या होगा तो यहां पर अफगानिस्तान का जो नया नाम है वो होगा इस्लामि Emirates of Afghanistan IEA यहां पर अफगानिस्तान का नया नाम क्या हो जाएगा Islamic Emirates of Afghanistan और कोशन देखेंगे कि अफगानिस्तान किस महादीप में इस्थित है तो अफगानिस्तान जो है अब निश्ट कोश्चन देखेंगे यहाँ पे अफगानिस्तान की रालधानी का क्या नाम है तो अफगानिस्तान की रालधानी है उसका नाम काबूल है अब हम लोग निश्ट कोश्चन देखेंगे कि अफगानिस्तान की मुद्रा क्या है तो अफगानिस्तान की मुद्रा जो लिए तो अफगानिस्तान के जो रального तो देश्ठ छोड़ कर भाग गए तो उनका जो नाम है नहीं सब्सक्राइब था hani अहमद जय है सद्य मांतर निर्मार किया है तो भारत ने अफ्झट अैस्फस पर सहतूत बांथ कर निर्मार किया तो भारत ने अफज संहेती जूर्ण है उस फर है सेकेंड बांद ए जो मैत्री बांद या सलमा बांद यो ही 2016 में बनाया रूप नेस्ट कोश्चन यहाँ पे आ जाता है कि इंडियन एरलाइन्स के विमान आई सी एट आट सो चौदा का अपरहन कब हुआ था तो यह अपरहन हुआ था 24 दिसंबर 1999 को यहाँ पे देखेंगे निश्ट कोश्चन है डुरंड रेखा किन दो देशों के बीच अंतराष्टिय सीमा है तो डुरंड जो रेखा है वो पकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच की अंतराष्टिय सीमा है यहाँ पे अब important point कुछ देख लेते हैं कि भारत और पाकिस्तान के बीच की जो अंतराष्टिय जो सीमा है वो क्या है तो वो है रेट क्लिप रेखा बारत चीन की बीच के अंतराष्टिय सीमा है तो वो है मैक मोहन रेखा और भारत स्रिलंका के बीच जो है वो है पाकेश्ट्रेट यहाँ पे भारत पाकिस्तान रेट क्लिप रेखा और भारत चीन मैक मोहन रेखा भारत स्रिलंका पाकेश्ट्रेट और डुरंड रेखा जो है वो पाकिस्तान और अपकानिस्तान को अलग करती है अब अपगनिस्तान में जो है मुस्लिम धर्म के लोग सबसे जादा रहते हैं अब नेstep question है अफगानिस्तान का समय भारत से कितना पीछे है तो अफगानिस्तान का जो समय हो भारत से एक घंटा पीछे है देखते हैं नेश्ट कोश्चन Simon है यहाँ पर अफगानिस्तान का सबसे बड़ा सहर कौन से है तो अफगानिस्तान का जो सबसे बड़ा सहर है वो काबोल है तो अफगानिस्तान की जो राजधानी है वही वहां की सबसे बड़ी सहर है अब हम लोग निश्ट यहाँ पर कोश्चन देखते हैं निष्ट कोश्चन है अफगानिस्तान की सबसे लंबी नदी का क्या नाम है तो हिलमन नदी जो है अफगानिस्तान की सबसे लंबी नदी है और यहां पे निष्ट है अफगानिस्तान का सबसे उचा परवत कौन है तो अफगानिस्तान का जो सबसे उचा परवत है वो मांट न साग है तो यहाँ की सबसे ऊच्छी परवत है मांटनो साग इटensed question अब हम लोग देखेंगे अफ्छान के सबसे बड़े बांध का क्या नाम है तो बड़े बांध का जो नाम है हो है सल्मा बान और एक किस नदी पे हैं तो यह जो है हरी नदी पे हैं, तो अफगानिस्तान की सबसे बड़ी बाध का क्या नाम है सलमा बाध और ए जो है हरी नदी पे हैं, अब next question हम लोग देखेंगे, तालिबान के संस्थापक कौन है, तो तालिबान के जो संस्थापक है मुहम्मद ओमर और अब्दुल घनी बरादर है तो यहाँ पे तालिबान के संस्थापक है मुहम्मद ओमर और अब्दुल घनी बरादर निश्ट यहाँ पे कोश्चन है किस वर्ष तालिबान ने अफगानिस्तान पर पहली बार अपना हुकूमत जमाया था तो पहली बार जो है वो अपना हुकूमत जमाया था 1996 में और फिर से वो अफगानिस्तान पे हमला कर दिया निष्ट कोशन यहाँ पे है तालिबान हुकूमत के समय अफगानिस्तान की रालधानी क्या था तो तालिबानी हुकूमत के समय जो अफगानिस्तान की रालधानी थी वो कंधार थी तो जितने भी कोशन है सारे परच्छा के लिए important है अब हम लोग नेश्ट कोश्चन यहाँ पे देख लेते हैं तालिबान के वर्तमान में नेता कौन है तो तालिबान के जो वर्तमान में नेता है ओ है हिब दुल्ला अकुंद जादा यहाँ पे तालिबान के वर्तमान में नेता कौन है हिब दुल्ला अकुंद जादा अब वियत union ने अफगानिस्तान पर अपना कबजा कब्र किया था तो यह जो है अपना कबजा किया था 1989 में तो यह जो कुछ important question थे अफगानिस्तान और तालिबान को लेका और यह जो है परिच्छा के लिए काफी important है और जितने भी अब नए topic होंगी मैं next class में लाओंगी तब तक के लिए bye